दोस्तों कैसे हैं आप? आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से मेरे चैनल पे। मैं हूं राज और आप देख रहे हैं मेरा चैनल टेक्निकल क्लासरूम। दोस्तों आज की वीडियो जो हमारे स्टूडेंट हैं या फिर आप पेरेंट्स हैं, आपके बच्चे स्कूल जाते हैं तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है।
2.0।
आजकल आप देख रहे होंगे सभी बच्चों को स्कूल से एक फॉर्म भरने को मिल रहा है, है उसके बाद आपका जो है अपार नाम से एक आईडी कार्ड बनेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपने वो फॉर्म भरना कैसे है, अगर वो फॉर्म आपको स्कूल से नहीं मिला है तो कैसे आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, कहां से कर सकते हैं, ये तमाम जानकारियां मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। यकीन मानिए ये वीडियो आप पूरा देख लीजिए। उसके बाद आपको अपार कार्ड जो बन रहा है उसके फॉर्म से रिलेटेड, उसको भरने से रिलेटेड सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। बस आपको पूरा वीडियो देखना है, बने रहिए वीडियो पे। तो चलिए वीडियो को जल्दी से शुरू करते हैं। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आपको स्कूल से एक फॉर्म मिल रहा होगा कुछ इस तरह का। तो दोस्तों देखो यहाँ पर मैं ये फॉर्म बता रहा हूँ, देखो इस तरह का एक फॉर्म मिल रहा होगा और ये सारे फॉर्म स्कूल से मिल रहे हैं। तो आप उसको पेरेंट्स से भरवाने के लिए जा रहे होंगे घर पे कि पेरेंट्स भरेंगे, छोटे बच्चे तो पेरेंट्स से ही भरवाते हैं और बड़े भरने की कोशिश कर रहे हैं तो उनको समझ में नहीं आ रहा है। तो ये फॉर्म कहाँ से डाउनलोड होगा सबसे पहले देख लेते हैं। तो दोस्तों इस फॉर्म को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले देखो क्या करना है, आपने अपने क्रोम या गूगल पे जाना है। तो आप जब जाएंगे और वहाँ पर जो वेबसाइट डालनी है मैं आपको बता देता हूँ। तो आपने वहाँ पर डालना है apaar dot education dot G O V dot in. आप जैसे ही इस वेबसाइट पे जाएंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा, यानी कि अपार का जो ऑफिशियल साइट है, वेबसाइट है, वो खुल जाएगा। आप उस पर टैप कीजिए। तो दोस्तों जैसे ही आप उसमें टैप करेंगे, टैप करने के बाद देखो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलने वाला है। अब आप देख सकते हो इस तरह का पूरा एक इंटरफेस खुल जाएगा। ये गवर्नमेंट की ऑफिशियल साइट है, यहीं से आपको ये फॉर्म जो है वो डाउनलोड होगा। उसके बाद देखो क्या करना है, यहाँ पर आपको ये थ्री डॉट्स दिख रहे हैं ना, यहाँ पर थ्री लाइन्स दिख रही हैं, इस पर आपने टैप करना है। आप टैप करोगे फिर इस तरह का एक इंटरफेस खुल जाता है। उसके बाद देखो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है अबाउट, रिसोर्सेज और बहुत सारे ऑप्शंस आ रहे हैं, ठीक है। अब आपने दूसरे नंबर वाला जो ऑप्शन है वहां पर जाना है, यानी कि रिसोर्सेज पे टैप करना है। तो रिसोर्सेज पे टैप करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने देखो यहाँ पर खुल जाता है और यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आ जाते हैं। अभी आप देखोगे आपको यहाँ पर ये बेसिक रिसोर्सेज लिखा है, यहाँ पर आपको देखो एक लिखा हुआ आएगा इंग्लिश वाला ऑप्शन है, इस पर आप टैप करोगे ना तो देखो यहाँ पर बहुत सारी लैंग्वेज में आप ये फॉर्म जो है वो फिलअप कर सकते हो। तो जिस भी लैंग्वेज में आपको भरना है फॉर्म, डाउनलोड करना है तो आपने वो सेलेक्ट कर दिया। अब मान लो जैसे आपको ये इंग्लिश में है तो इंग्लिश में कर लो, देखो ये हिंदी में मैं कर देता हूँ। अब आप जब हिंदी में करोगे ना, इसको पहले यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना जिस जिस लैंग्वेज में आपको जो है फॉर्म डाउनलोड करना है। अब उसके बाद देखो यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाएगा आपको, नीचे करोगे ना यहाँ पर दिखाएगा अपार पेरेंटल कॉन्सेंट फॉर्म हिंदी, तो इसके आपने टैप कर देना। तो जैसे ही आप इसको टैप करोगे ना, जैसे मैं इसको यहाँ पर टैप कर देता हूँ, तो जैसे ही आप इसको टैप करोगे तो देखो यहाँ पर एक डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है। तो ये जो फॉर्म है हिंदी में डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा और जब वो फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा तो वो आपके सामने आ जाएगा, आप उसका प्रिंट आउट निकाल के उसे भर सकते हैं, ठीक है सकते हैं। अब तीसरे हिस्से में बता रहा हूं कि फॉर्म को आपने भरना कैसे है, जो इस वीडियो का सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है, क्योंकि कई लोग हैं उसे गलत कर देते हैं। तो दोस्तों कुछ इस तरह का फॉर्म देखो, क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ तो ये फॉर्म आपको यहाँ से उल्टा दिख रहा होता हूँ, यहाँ पर स्क्रीन में मैं इसे लगा देता हूँ, आप वहाँ पर देख लेना। तो देखो ये फॉर्म जो हिंदी में है, इसमें ऊपर लिखा हुआ है Apaar id बनाने के लिए विद्यार्थी के माता पिता कानूनी अभिभावक की सहमति। तो ये इससे पता लगता है कि एक सहमति पत्र है जो ये बताएगा कि आप सहमत हैं अपने बच्चे का Apaar Id कार्ड बनाने के लिए। अब देखो सबसे पहले यहाँ पर लिखा है विद्यालय का नाम। तो जो सबसे ऊपर वाला, ये हिंदी में मैं फॉर्म भरने का बता रहा हूँ, जो हिंदी फॉर्म है उसको बता रहा हूँ मैं, इंग्लिश भी लगभग ऐसे ही है पर हिंदी फॉर्म में बता रहा हूँ। तो विद्यालय का नाम है, वहाँ पर आपके बच्चे का जो स्कूल का नाम है ध्यान से डालिएगा, जहाँ पर आपके बच्चे का स्कूल है वो जो नाम है स्कूल का नाम वो आपने और हिंदी में भरना है इस फॉर्म को, तो आपने वही डालना है। इंग्लिश में फॉर्म भरोगे, अगर इंग्लिश का फॉर्म है तो इंग्लिश में भरना, हिंदी का फॉर्म है तो आप कोशिश करें हिंदी में ही भरें। तो स्कूल का यहाँ पर बच्चे का नाम डाल दिया, मतलब आपके जो बच्चे का विद्यालय है उसका नाम आपने डाल देना है। अब उसके बाद क्या है, यहाँ पर लिखा है मैं सहमति प्रदाता का नाम। अब यहाँ पर जो आएगा इस वाली लाइन में देखो, यहाँ पर गार्जियन का नाम आएगा। इसका मतलब हुआ जो ये सहमति दे रहा है, यानी पिता दे रहे हैं तो पिता का नाम आएगा, माता दे रहे हैं तो माता का नाम आएगा, या जो भी उस बच्चे का गार्जियन है जो सहमति दे रहा है, सहमतिकर्ता का यहाँ पर नाम आता है, ठीक है। उसके बाद इसके आगे दिखा है रक्त संबंध या कानूनी संरक्षक। अब देखो यहाँ पर क्या है, ये बता रहा है कि देखो कई बच्चे ऐसे होते हैं देखो जो कि अपने किसी रिश्तेदार के यहाँ रहते हैं, माँ बाप उनके हैं नहीं, या मतलब किसी भी कारण से नहीं है या बाहर हैं, तो अभी क्या, तो वो कानूनी या किसी को किसी बच्चे को गोद लिया हुआ है, तो यहाँ पर तो देखो ये कानूनी संरक्षक में उसका नाम आ जाएगा। और रक्त संबंधित लिखा है तो रक्त संबंध क्या होता है, यानी कि माता पिता जिसके मम्मी पापा हैं, तो यहाँ पर उनके बारे में बात हो रही है। तो ये जो लिखा है रक्त संबंधी और कानूनी संरक्षण, तो देखो आपको क्या करना है, अगर देखो आपके नॉर्मली यहाँ पर पिता आएगा, यानी कि आपका जो पापा फॉर्म भर रहे जो फॉर्म भर रहे हैं वो पिताजी भर रहे हैं, तो संबंध यहाँ पर लिखना है, यानी कि पिता का नाम नहीं लिखना, नाम आप पहले लिख चुके हैं, यहाँ पर संबंध लिखना है। अभी उसके बाद क्या है, उसके आगे लिखा है नाबालिग विद्यार्थी का नाम। अब तो यहाँ पर जो है स्टूडेंट का नेम आएगा इस जगह पे, यहाँ पर लिखा है नाम के बाद, तो यहाँ पर आएगा स्टूडेंट का नेम आएगा, यानी कि बच्चे का पूरा नाम जो उसकी आईडी कार्ड में है, आधार कार्ड में है, वही नाम आपने लिखना है। ध्यान से जो आधार कार्ड में है वही नाम लिखना है, ठीक है, हो गया। अब यहाँ पर एक और यहाँ पर बता रहा है कि पहचान पत्र के रूप में बच्चे आ, मतलब आप बच्चे पहचान पत्र के रूप में आप क्या दे रहे हैं, तो यहाँ पर देखो आप आधार कार्ड भी लगा सकते हो, पैन कार्ड लगा सकते हो, डीएल वगैरह कुछ भी लगा सकते हैं। मतलब यहाँ पर क्या है, आपको आधार लिखना है यहाँ पर, ठीक है। तो जैसे हम अधिकतर लोग जो है आधार लिखेंगे, तो मोस्टली आप यहाँ पर आधार ही लगाइएगा। अब जो सबसे ज़रूरी है, क्योंकि मैंने ये फॉर्म कई लोगों से पता किया तो उन्होंने सारी गलती करी है। अब इसके बाद देखो एक और है पहचान पत्र संख्या। अब यहाँ पर आपने आधार भरा है तो ऑब्वियसली आप आधार कार्ड का नंबर ही डालेंगे। अब यहाँ पर बात आ रही है कि यहाँ पर आधार कार्ड किसका आएगा, तो अधिकतर लोग क्या कर रहे हैं, वो यहाँ पर जो है ना लिखा हुआ पहचान पत्र संख्या, वो बच्चे का आधार कार्ड का नंबर डाल दे रहे हैं, यानी कि बच्चे का जो आधार कार्ड है ना उसका नंबर वो डाल रहे हैं, तो ये बहुत गलत है। ये यहाँ पर बच्चे का आधार कार्ड यानी कि स्टूडेंट के आधार कार्ड का नंबर नहीं आएगा, जो ये फॉर्म भर रहा है यानी कि जो संरक्षक है, चाहे वो माँ है, पापा है, मम्मी हैं, पापा हैं, या जो भी दादा दादी है, जो भी है जिनका आधार कार्ड बना है उनका आएगा, स्टूडेंट का बिल्कुल भी नहीं आएगा। मैं रिपीट कर रहा हूँ, यहाँ पर स्टूडेंट का आधार कार्ड नहीं आएगा। यहाँ पर जो फॉर्म भर रहा है, संरक्षक है, गार्जियन है, उसका आधार कार्ड का नंबर आएगा। इस बात को आपने ध्यान रखना है दोस्तों। फिर उसके बाद देखो आप नीचे जाओगे यहाँ पर, तो यहाँ पर एक देखो लिखा हुआ है भौतिक सहमति की तिथि। तो देखो जिस दिन आप साइन कर रहे हैं, यानी कि जिस दिन आप जमा कराने हैं, वहाँ पर आपने उस दिन का डेट डाल देना है। फिर लिखा है भौतिक सहमति का स्थान, यानी कि जहाँ पर जिस जगह पे ये फॉर्म भरा जा रहा है तो आप वहाँ अपने लोकल एरिया का आप नाम वहाँ पर डाल सकते हैं। और ये हस्ताक्षर है, तो यहाँ पर बच्चे का हस्ताक्षर मत कराना, यहाँ पर किसका होगा, जो ये फॉर्म भर रहा है, यानी कि गार्जियन जो है, गार्जियन का यहाँ पर साइन आएगा, बच्चे का साइन बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो जो अधिकतर मैंने ये जो फॉर्म देखा है जो ये ख़राब हो रखा है, मतलब अधिकतर लोगों ने जो ये फॉर्म फिलअप तो किया पर गलत फिलअप करा है, तो वो दो जगह थी। पहली जगह थी पहचान पत्र जहां पर लिखा है संख्या, वहां पर बच्चे का यानी कि स्टूडेंट का उन्होंने क्या कर दिया, आधार कार्ड डाल दिया, जबकि डालना था गार्जियन का, यानी कि जो ऊपर लिखा हुआ है पिता माता जिसका भी गार्जियन का डालना था आधार कार्ड नंबर। और दूसरा हस्ताक्षर में वो बच्चे के हस्ताक्षर करवा दिए, बच्चे के नहीं होने, वो गार्जियन के होने। तो ये दो चीज़ें आपने ध्यान रखना है। बाकी नीचे देख रहे हो आप, ये वाला नीचे वाला हिस्सा जो है, ये नीचे वाला जो हिस्सा आप ये देख रहे हो, ये ऑफिशियल यूज़ के लिए है, समझ में आ गया। मतलब इसको जो आपके स्कूल वाले हैं, बच्चे के स्कूल वाले हैं, वही इसको भरेंगे दोस्तों। इस तरह से हमने देखा कि कैसे हम Apaar id जो स्टूडेंट्स के लिए बन रही है आजकल, उसको कैसे भरना है, किस तरह से भरना है, कौन सी बेसिक गलतियां हम कर रहे हैं और कहां से हमें इसे डाउनलोड करना है। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। वीडियो आपको समझ में आया, वीडियो हेल्पफुल लगा, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। चैनल में नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए मैं लाता रहता हूं। कोई क्वारीज हैं आप मुझे मैसेज कर दीजिए, मैं उसके ऊपर आंसरिंग वीडियो बना दूंगा। सो आज के लिए इतना ही, अपने भाई को आज्ञा दीजिए, मिलते हैं हम लोग अगले नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।